हेलो दोस्तों नमस्कार, K P Teacher ACADEMY में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम हिंदी पेडागॉजी का 15 क्वेश्चन का सेशन लगाएंगे जो कि सीटेट परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में, जैसे जो भी स्टूडेंट सीटेट परीक्षा की तैयारी करें उनके लिए वीडियो बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि आगामी वीडियो आपको प्राप्त होती रहे। आज का क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। कहानी, कविता, गीतों और नाटकों के माध्यम से बच्चे, फर्स्ट ऑप्शन है केवल मूल्यों का अर्जन करते हैं, सेकंड है केवल अपनी तर्क शक्ति का विकास करते हैं, थर्ड है अपनी सांस्कृतिक धरोहर से जुड़ते हैं, फोर्थ है केवल मनोरंजन प्राप्त करते हैं। तो जैसे जैसे इसमें क्वेश्चन में दिया गया कहानी और कविता और गीतों नाटकों से क्या बच्चे माध्यम से क्या सीखते हैं, तो यहाँ पर क्वेश्चन में केवल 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 तीनों क्वेश्चन में दिया, फर्स्ट में भी दिया है, सेकंड में भी दिया है और फोर्थ में भी दिया है। तो जी हो गया यहाँ पे हमें ये नेगेटिव आंसर होते हैं, नेगेटिविटी दर्शाते हैं, इसलिए हमारे यहाँ पे आंसर इनमें से कोई भी नहीं होगा, जो कि बचता है हमारा थर्ड बचता है, तो आंसर हो जाएगा फर्स्ट सॉरी थर्ड वाला। और क्यों हो जाएगा? क्योंकि अपनी सांस्कृतिक धरोहर से बच्चे जुड़ते हैं कहानी, कविता और नाटकों के माध्यम से, इसलिए इसका आंसर थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते रहें। प्राथमिक स्तर पर बच्चों को भाषा सीखने का सर्वोपरि उद्देश्य है। क्वेश्चन बोला गया है प्राथमिक लेवल पर बच्चों का जो भाषा सीखने का सर्वोपरि उद्देश्य क्या है, इस प्रकार क्वेश्चन पूछा गया। तो ऑप्शन देखते हैं, मुहावरे, लोकोक्तियों का ज्ञान प्राप्त करना फर्स्ट ऑप्शन के अकॉर्डिंग। सेकंड देखते हैं कहानी कविताओं को दोहराने की कुशलता का विकास करना। थर्ड है तेज प्रवाह के साथ पढ़ने की योग्यता का विकास करना। फोर्थ है अपनी बात को दूसरों के समक्ष अभिव्यक्त करने की कुशलता का विकास करना। तो देखो आंसर जो हो जाएगा हमारा फोर्थ वाला हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि प्राथमिक स्तर पर जो सर्वोपरि उद्देश्य होता है भाषा सीखने के लिए बच्चों के लिए, वो होगा अपनी बात को दूसरों के समक्ष अभिव्यक्त करने या कुशलता का विकास करना, यही सबसे बेस्ट आंसर है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं अपने दोस्तों के साथ में। लिखना फर्स्ट ऑप्शन है बेहद सॉरी एक बेहद जटिल प्रक्रिया है। सेकंड एक अनिवार्य कुशलता है जिसे जल्दी प्राप्त किया जाना है। थर्ड है एक तरह की बातचीत है। फोर्थ एक अत्यंत यांत्रिक प्रक्रिया है। तो एक क्वेश्चन पूछा गया लिखना क्या है, तो जैसे कि हमारा लिखना क्या हो जाएगा, एक तरह की बातचीत है, क्योंकि हम क्या करते हैं लिखने में संवाद करते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा पहले समय पर पत्र लिखा करते थे, तो अपनी बातों को पत्र के माध्यम से दूसरे व्यक्ति को बताना, फिर वो व्यक्ति उन बातों का आंसर देता था दूसरे पत्र के माध्यम से, तो वो क्या था लिखन बात में। तो हम क्या करते हैं एक तरह की बातचीत करते हैं, आंसर होगा बेस्ट होगा बातचीत करना, थर्ड आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते रहे अपने दोस्तों के साथ में।
कक्षा एक के बच्चे अपने एवं से प्राप्त बोलचाल की भाषा के अनुभवों को लेकर ही विद्यालय आते हैं। क्वेश्चन पूछा बोला गया है कक्षा एक कि जो बच्चे होते हैं प्राप्त बोलचाल की भाषा और अनुभवों को लेकर ही विद्यालय आते हैं। क्वेश्चन में ये चीज बोली गई है। फर्स्ट ऑप्शन देखते हैं, घर परिवार पड़ोसी। सेकंड है घर परिवार परिवेश। थर्ड है घर परिवार दोस्तों। फोर्थ है घर परिवार टीवी। तो यहाँ पे जो सबसे बेस्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सेकंड वाला, क्योंकि जो बच्चे लेके आते हैं वो घर परिवार और परिवेश, और इसके जो आंसर है फर्स्ट थर्ड और सेकंड इसके अंतर्गत ही आ जाते हैं। जो सबसे बेस्ट आंसर हो जाएगा हमारा सेकंड वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते रहे अपने दोस्तों के साथ में। कक्षा एक और दो के शुरुआती समय में पढ़ने का प्रारंभ से ही हो और किसी के लिए हो। फर्स्ट ऑप्शन है अर्थ उद्देश्य, सेकंड है अक्षर ज्ञान मनोरंजन, थर्ड है शब्द पहचान मूल्यांकन, फोर्थ है अक्षर ज्ञान उद्देश्य। तो जैसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कक्षा एक और दो के जो शुरुआती समय में पढ़ने का जो प्रारंभ हो जाता है वो किसके लिए या किसी के या किसके लिए हो, तो जो ऑप्शन होगा सबसे बेस्ट हो जाएगा वो अर्थ उद्देश्य होना चाहिए, क्योंकि बच्चे क्या है सीख सकें जो क्या लिखा हुआ है। तो यही हमारा सबसे बेस्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते हैं अपने दोस्तों के साथ में। थोड़ा छोटा दिखा बड़ा कर लेते हैं इसे। इनमें से कौन सा प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है? देखो सीटेट में नेगेटिव में आंसर जरूर पूछता है और क्वेश्चन भी नेगेटिव में देता है, और बच्चे क्या करते हैं इसे पॉजिटिव में पढ़ते हैं और आंसर देते हैं, नहीं पे ध्यान नहीं देते हैं। तो ये हमें नहीं करना है इस बार सीटेट में, इस पे बहुत विशेषकर ध्यान देना है। जैसे कि क्वेश्चन पूछा गया नहीं में और तीन यहाँ पे पॉजिटिव आंसर होंगे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग और एक नेगेटिव होगा, वही हमें आंसर छांटना है। ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन देखते हैं, संदर्भ के अनुसार लगाकर पढ़ने का प्रयास करना। सेकंड है चित्रकारी को स्वयं की अभिव्यक्ति का माध्यम बनाना। थर्ड है बच्चों की भाषा और स्कूल की भाषा में संबंध बनाते हुए उसे विस्तार देना। फोर्थ है सुनी गई बातों को ज्यों का त्यों दोहराना। देखो क्वेश्चन पूछा गया प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण या हिंदी शिक्षण, हिंदी भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है। तो जो हमारा जो नहीं वाला ऑप्शन हो जाएगा कौन सा हो जाएगा, फोर्थ वाला, क्योंकि यहाँ पे सुनी गई बातों को ज्यों का त्यों बच्चा बोलेगा तो उस पर क्या है इसका उद्देश्य, इससे हमें बच्चे को कुछ भी सीखने को नहीं मिल रहा है। अगर हम फर्स्ट ऑप्शन देखें तो संदर्भ के अनुसार प्रयास करना, पढ़ने का प्रयास करना, तो ये इसमें भी बच्चा कुछ सीख रहा है। चित्र को देखकर स्वयं अभिव्यक्ति करना, इससे ही बच्चा सीख रहा है। और थर्ड में बोला स्कूल की भाषा और घर की भाषा में संबंध बनाते हुए विस्तार देना, इसमें बच्चा सीख रहा है। और जो की तो बातें लिखी हुई बात बोलेगा या जो की तो जो बात बताई जाएंगी उन्हें वो बोलेगा, उनसे बच्चा कुछ भी नहीं सीख रहा है। रटंत प्रणाली की तरफ ये क्वेश्चन जा रहा है, ये ऑप्शन है जो कि ठीक है, आंसर हो जाएगा फोर्थ वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
भाषा कौशलों के संबंध में कौन सा कथन सही है? या भाषा कौशल पूछे गए और उनके पूछा गया संबंध कौन सा कथन सही है। ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन है भाषा के कौशल अंत संबंधित होते हैं। सेकंड है भाषा के सभी कौशलों को नए सिरे से सिखाने की आवश्यकता होती है। थर्ड है भाषा कौशल एक दूसरे स्वतंत्र होते हैं। फोर्थ है भाषा के चारों कौशल एक क्रम में सीखे जाते हैं। तो यहाँ पे भाषा कौशलों के बारे में बात की है, अगर किसी बच्चे को पता है तो कमेंट बॉक्स में एक बार जरूर लिखें। तो यहाँ पर जैसे कि फर्स्ट ऑप्शन में बोला गया है कि भाषा कौशल अंत संबंधित होते हैं, ऐसा नहीं है, किसी से जुड़े नहीं होते। ठीक है, सभी कौशल नए सिरे से सीखे जाए, इसमें भी आंसर नहीं है। स्वतंत्र होते हैं, ऐसा भी नहीं है। आंसर हो जाएगा फोर्थ वाला, क्योंकि भाषा कौशल चार होती हैं जो कि एक क्रम में सीखे जाते हैं। कैसे सीखे जाते हैं? पहले बच्चा सुनता है, फिर पढ़ता है, फिर बच्चा बोलता है, फिर लिखता है, या बोल सकते हैं श्रवण, पठन, वाचन और लेखन। तो यही क्रम होता है चार कौशलों का। तो जो आंसर होगा फोर्थ वाला हो जाएगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते रहें और इतनी मेहनत करने के बाद एक लाइक तो बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भाषा और का एक उत्तम साधन है। फर्स्ट ऑप्शन है सुनने, बोलने, सोचने। सेकंड है पढ़ने, लिखने, संप्रेषण। थर्ड है सोचने, महसूस करने, चीजों से जुड़ने। फोर्थ है पढ़ने, लिखने, समझने। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है जो भाषा है वो किस प्रकार का साधन है, क्वेश्चन में ये चीज पूछी गई है। तो भाषा क्या है? भाषा पढ़ने, लिखने और संप्रेषण का महत्वपूर्ण साधन है या उत्तम साधन है, जो कि ऑप्शन सेकंड हमारा सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक करते रहे। भाषा सीखने का व्यवहारवादी दृष्टिकोण पर बल देता है। फर्स्ट ऑप्शन है अनुकरण, सेकंड है रचनात्मकता, थर्ड है भाषा प्रयोग, फोर्थ है अभिव्यक्ति। तो यहां पे बोला जा रहा है कि क्वेश्चन में भाषा सीखने और व्यवहारवादी दृष्टिकोण पर बल देता है, मतलब व्यवहारवादी किस पर बल देता है, क्वेश्चन में ये चीज पूछी जा रही है। तो यहां पे जो बेस्ट आंसर हो जाएगा, आपको वैसे पता चल गया होगा सभी लोगों को, अगर नहीं है पता तो बताते हैं फिर भी, अनुकरण, क्योंकि अनुकरण के माध्यम से ही भाषा सीखी जाती है। जिस समाज में रहती है वो भाषा बोली जाएगी और बच्चा उसे क्या सहज व सहानुभूति तरीके से सीखता है। भाषा प्रयोग क्या है कि बच्चा सीख कर उसका प्रयोग करना है। रचनात्मकता एक जैसे कि एक प्रकार का, जैसे कि कोई जैसे काव्य के बारे में बात करना, अपने अभिव्यक्ति का मतलब होता है अपने सेल्फ की बातें बोलना। तो यहाँ पे भाषा सीखने का व्यवहारवादी दृष्टिकोण की बात की जा रही है, व्यवहारवादी दृष्टिकोण जो कि समाज से रिलेटेड वर्ड है ये, इसलिए जो आंसर हो जाएगा वो अनुकरण होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फर्स्ट हो गया आंसर इसका।
नसीरा पढ़ते समय अनेक बार अटकती है, उसे पढ़ने में कठिनाई होती है, उसकी समस्या मुख्यतः से संबंधित है। देखो नसीरा एक छात्रा है जो पढ़ते समय अटकती है और कठिनाई होती है, तो उसकी समस्या क्या है, क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है। फर्स्ट ऑप्शन है पठन सॉरी पठन अभिरुचि, सेकंड है बुद्धि लब्धि, थर्ड है डिसलेक्सिया, फोर्थ है डिसग्राफिया। तो यहाँ पे पठन संबंधी विकार के बारे में बात की जा रही है जो छात्रा है नसरा। तो यहाँ पे जो देखो जैसे कि उसमें दिया फोर्थ वाले में डिसग्राफिया, ये लेखन संबंधी विकार होता है। डिसग्राफिया ग्राफ से जोड़ लो, लिखने और ग्राफ, लिखना ग्राफ जोड़ लो तो इससे हो जाएगा डिसग्राफिया, लेखन संबंधी विकार होता है। ऐसे क्वेश्चन साइकोलॉजी में, हिंदी पढ़ोलॉजी में, इंग्लिश की लैंग्वेज में इसमें पीछे आते हैं, तो हमारा ये आंसर नहीं होगा, ठीक है, तो इसलिए ये भी नहीं होगा। बुद्धि लब्धि, अगर बुद्धि लब्धि बच्चे के अंदर नहीं होती तो बच्चा पढ़ ही नहीं पाता, तो ये भी आंसर नहीं होगा। पठन अभिरुचि, ये भी अगर बच्चे के अंदर रुचि नहीं होती तो बच्चा पढ़ता ही नहीं, तो ये भी आंसर नहीं होगा। तो आंसर बचता हमारा थर्ड वाला डिसलेक्सिया, जो पठन संबंधी विकार होता है वो डिसलेक्सिया होता है, तो आंसर हो जाएगा थर्ड वाला। वीडियो को लाइक करते रहें साथ ही साथ और शेयर करते रहें दोस्तों के साथ में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वाइगोत्स्की के विचारों पर आदर्श कक्षा में पर सबसे अधिक बल दिया जाता है। वाइगोत्स्की जी के बारे में बात की जा रही है, एक मनोवैज्ञानिक है, इन्होंने बहुत सारे विचार दिए अपने। फर्स्ट ऑप्शन देखते हैं कविता दोहराने, सेकंड है कहानी सुनने, थर्ड है कार्यपत्रकों, फोर्थ है परस्पर अंतःक्रिया। तो जो वाइगोत्स्की के अनुसार क्वेश्चन में देखा जाए तो जैसे कि हम समाज के बारे में बात आती है, जब भी वाइगोत्स्की की बात करते हैं तो समाज के बारे में बात करते हैं तो वो परस्पर अंतर संबंध क्रिया की बात होती है, तो जो आंसर हो जाएगा वो फोर्थ वाला होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते रहें और इतनी मेहनत करने के बाद में लाइक तो मिलना चाहिए एक, जिससे कि हमें एक मोटिवेशन मिलता है वीडियो बनाने के लिए और लगता है कि हाँ एक और वीडियो बनानी चाहिए बेस्ट से बेस्ट तरीके से, इसलिए लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए जिससे आपको वीडियो मिलती रहे। क्वेश्चन देखते हैं, हमारी कक्षाओं में बच्चे भिन्न भिन्न भाषिक पृष्ठभूमि से आते हैं, अतः फर्स्ट ऑप्शन है उनकी भाषा को भी कक्षा में सम्मान देना अनिवार्य है। सेकंड है उनकी भाषा को सीखना सभी विद्यार्थियों के लिए या शिक्षार्थियों के लिए अनिवार्य है। थर्ड है भाषा की पाठ्यपुस्तक में उनकी सभी भाषाओं के शब्द वाक्य होना अनिवार्य है। फोर्थ है उनकी सभी भाषाओं की जानकारी शिक्षक के लिए अनिवार्य है। जैसे कक्षा में बो, बोला क्वेश्चन बोला गया है कि हमारी कक्षा में जो बच्चे के भिन्न भिन्न भाषाओं के या भाषिक पृष्ठभूमि से आते हैं तो मैं क्या करना चाहिए, क्वेश्चन में ये चीज बोली जा रही है। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा, फर्स्ट वाला हो जाएगा, उनकी भाषा को भी कक्षा में सम्मान देना चाहिए। जैसे कि विविध प्रकार के बच्चे हैं तो वो अनेक प्रकार की भाषा बोल, बोलेंगे या अपने अपने शब्दों में बात कहेंगे, तो उन्हें वहाँ पे हमें प्रत्येक बच्चे को सम्मान देना होगा। अगर हम वहाँ पे बच्चे को टोकते हैं या रोकते हैं तो क्या बच्चा डिमोटिवेशन हो जाएगा और नेक्स्ट बच्चा बोलेगा ही नहीं क्लास के अंदर, इसलिए हमें ऐसा कार्य नहीं करना है। तो क्या करना है, हमें प्रत्येक बच्चे की भाषा को सम्मान देना है अनिवार्य रूप से। यही हमारा आंसर हो जाएगा फर्स्ट वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते रहें साथ ही साथ। इनमें से प्राथमिक स्तर पर भाषा आकलन का सर्वाधिक उचित तरीका है। फर्स्ट ऑप्शन है किसी पाठ की पांच पंक्तियां पढ़वाना। सेकंड है बच्चों को चित्र वर्णन और प्रश्न पूछने के अवसर देना। थर्ड है बच्चों से पत्र लिखवाना। फोर्थ है बच्चों से प्रश्नों के उत्तर लिखवाना। जैसे कि बोला गया प्राथमिक स्तर पर भाषा आलक आकलन की बात की जा रही है और सर्वाधिक तरीका पूछा जा रहा है उचित। तो देखो यहाँ पे पाठ के पांच पंक्तियां लिखवाना क्या बच्चा देखेगा और लिख देगा, इसमें कोई भी आकलन की गुंजाइश नहीं है, जैसे कि हूबहू रट्टा मारकर लिख देगा बच्चा। यहाँ पे दूसरा दे रहा है, थर्ड में दे रहा है कि पत्र लिखवाना, बच्चा रटा हुआ पत्र लिख देगा। फोर्थ में दे रहा है प्रश्नों के उत्तर देना, बच्चे के जो उत्तर प्रश्न होंगे उनके अकॉर्डिंग उत्तर दे देगा। तो यहाँ पे किसी प्रकार का ऐसी चीज नहीं आएगी जो आंसर सेकंड में है। कैसे? बच्चों को चित्र वर्णन और प्रश्न पूछने के अवसर देना, बच्चा चित्र देखेगा और उनके अकॉर्डिंग क्या है प्रश्न पूछेगा, और अब जिसे हम अवसर देंगे तो बच्चा अधिक से अधिक सीख पाएगा, वही सबसे बेस्ट आकलन होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करते रहे साथ ही साथ। कौन सा प्रश्न बच्चे की भाषा क्षमता का सही आकलन करेगा? क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कौन सा प्रश्न है बच्चे की भाषा क्षमता का आकलन कर सकेगा या करेगा। फर्स्ट ऑप्शन देखते हैं, लड़की ने किसके दाम नहीं बताए। सेकंड है, लड़की टोकरी में क्या बेच रही थी। थर्ड है, यदि तुम आम बेचोगे तो उसके कितने दाम लोगे और क्यों। फोर्थ है, आजकल आम का दाम कितना है। तो यहां पे भाषा आकलन की बात की जा रही है। जब भाषा आकलन की बात करेंगे तो जो ऑप्शन जो होना चाहिए सबसे बेस्ट वो हो जाएगा थर्ड वाला, क्योंकि यहां पे बोला जा रहा है कि यदि तुम आम बेचोगे तो उसके कितने दाम होंगे और क्यों। क्योंकि यहां पर जो क्वेश्चन किया जा रहा है, एक तो बच्चे के लिए बोला जा रहा है कि अगर तुम आम बेचते हो तो कितने दाम लोगे, तो बच्चा क्या पे सोचेगा, और लेंगे तो, और इतने लोगे तो क्यों लोगे, तो फिर यहाँ पे बच्चा सोचेगा। तो चिंतन प्रक्रिया, सृजनात्मक क्वेश्चन, अंतर्मुक्त वाले क्वेश्चन यहाँ पे की तरह बात की जा रही है, इससे सबसे बेस्ट आंसर होगा थर्ड वाला। फर्स्ट वाला क्यों नहीं होगा? क्योंकि यहाँ पे लड़की ने किसके दाम नहीं बताए, ये एक वहीं की वही सीमित बात हो गई।
सेकंड बोला रहा है टोकरी में क्या बेच रही थी, तो ये बात सीमित होगी, बस एक ही बात बोल दिया गया एक ही वर्ड में। आजकल आम का दाम बढ़ गया है, वही बात हो गई एक ही। तो यहाँ पे जो थर्ड ऑप्शन में जो बोला जा रहा है तुम आम बेचोगे तो कितने दाम लोगे और क्यों, तो यहाँ पे दो तीन बातों का संग्रह किया जा रहा है जो कि बच्चा खुद सोचकर बताएगा, इसलिए आकलन यहाँ पे सबसे बेस्ट तरीका होगा वो थर्ड वाला होगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर करते रहें और इतनी मेहनत करने के बाद एक लाइक तो बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्राथमिक स्तर पर बच्चों के लिए बाल साहित्य के चयन का मुख्य आधार होना चाहिए। फर्स्ट ऑप्शन है छोटी रचनाएं, सेकंड है रोचक विषय वस्तु, थर्ड है रंगीन चित्र, फोर्थ है सरल जानकारी। तो जैसे कि प्राथमिक लेवल की बात की जा रही है तो यहां पे उनके लिए बाल साहित्य किस प्रकार का होना चाहिए? रोचक विषय वस्तु, बच्चे के रोचक जैसे कि इन्वायरमेंट से जुड़ा हुआ, इस प्रकार का बाल साहित्य होना चाहिए, बच्चों को अच्छा लगे। और अच्छा कब लगेगा? जब उससे इन्वायरमेंट से जुड़ा होगा तो अच्छा लगेगा बच्चों को। तो सबसे बेस्ट तरीका होगा सेकंड आंसर हो जाएगा छोटी रचनाएं ऐसा नहीं है, रंगीन चित्र ऐसा भी नहीं है, और सरल जानकारी ऐसा भी नहीं है। सारे आंसर इसके अकॉर्डिंग आ जाएंगे सेकंड वाले के अकॉर्डिंग। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करते रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों। और कोई भी क्वेश्चन में डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। नेक्स्ट वीडियो आपकी हम प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे और बेल आइकन को प्रेस कर लें। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं।